Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. Question ध्यान से देखिए, ये हमारे व्यूअर्स ने ये क्वेश्चन भेजा है, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िए। In a canteen there are seven chairs to every two tables. दो टेबल्स के लिए कितनी चेयर्स हैं? सेवन चेयर्स हैं। ये रेशो का क्वेश्चन है। हमें चेयर्स और टेबल्स की रेशो क्या दे रखी है? सेवन रेशो टू। बस ये चीज़ समझनी है कि सेवन रेशो टू गिवन है। और क्या है? Number of chairs are 95 more than number of tables. Counting देखी जाए तो चेयर्स 95 ज़्यादा हैं किससे? टेबल से। बताइए नंबर ऑफ चेयर्स कितनी है। पहली बात तो ये ध्यान रखिए कि मेरे पास चेयर्स और टेबल की रेशो सेवन रेशो टू दे रखी है। अब करेंगे कैसे? नंबर ऑफ चेयर्स मान लो कितनी है, सेवन एक्स। ये मैंने क्या सपोज किया है, नंबर ऑफ चेयर्स, और नंबर ऑफ टेबल्स टू एक्स। ये मैं हिंट लिख रहा हूँ, पूरा नहीं लिख रहा हूँ। यहाँ पर ये मैंने सपोज कर लिया नंबर ऑफ चेयर्स और ये नंबर ऑफ टेबल्स, क्योंकि जब रेशो गिवन होती है हम इसी तरह से सपोज करते हैं। अब नंबर ऑफ चेयर्स कितनी ज़्यादा है टेबल से? 95। That means number of chairs में से अगर नंबर ऑफ टेबल्स में सब्ट्रैक्ट कर दूं तो कितना आएगा? 95 आएगा। एक रास्ता तो ये है। नंबर टू, अगर मैं number of chairs, number of chairs मतलब seven x, number of chairs table से कितनी ज़्यादा है? 95, यानी कि अगर मैं टेबल्स में, जो कि कितना है टू एक्स, टेबल्स में 95 ऐड कर दूं तो क्या बन जाएगा? नंबर ऑफ चेयर्स बन जाएगा। कोई भी मेथड लगा सकते हो। तो मेनली मैंने यहां पर रूल क्या यूज किया कि number of chairs is equal to number of tables plus 95, कि टेबल्स की काउंटिंग में 95 जोड़ दो तो क्या बन जाता है? नंबर ऑफ चेयर्स बन जाता है। अब टू एक्स इधर माइनस हो जाएगा, it is equal to 95। अब यहां पर क्या है, आप चाहो तो सीधा यही लाइन लिख सकते थे कि नंबर ऑफ चेयर्स में से नंबर ऑफ टेबल्स माइनस किया तो 95 आएगा। तो ये देखिए five x is equal to 95 और फाइनली x की वैल्यू किसके इक्वल आएगी? 5 डिवाइड हो जाएगा, 95 के नीचे आ जाएगा और 95 divided by 5 you will get 19। तो मेरे पास x की वैल्यू 19 आ गई जी। अब अगर x की वैल्यू 19 है तो मेरे पास नंबर ऑफ चेयर्स कितनी होगी?
देखो जी, नंबर ऑफ चेयर्स वैसे तो सेवन एक्स है, इसका मतलब सेवन को नाइनटीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और सेवन को नाइनटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो one thirty three, that means number of chairs कितनी है, वन थर्टी थ्री है। यहाँ हमें नंबर ऑफ चेयर्स निकालने को बोला है, हमने वन थर्टी थ्री निकाल लिया, लेकिन अगर हमें नंबर ऑफ टेबल्स भी निकालना होता तो ये टू एक्स है, टू मल्टीप्लाई नाइनटीन करते तो थर्टी एट क्या है नंबर ऑफ टेबल्स। हमारी कंडीशन चेक भी कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर क्या कहा है कि नंबर ऑफ चेयर्स टेबल से नाइन्टी फाइव ज़्यादा है, तो वन थर्टी थ्री में से आप थर्टी एट सब्ट्रैक्ट करके देख लो, वन थर्टी एट में से थर्टी एट सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आएगा, नाइन्टी फाइव ही आएगा। दैट मीन्स जो हमने आंसर निकाला है that is correct. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा, और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.